राम मंदिर बनाना अब उनका मकसद नहीं, राम मंदिर बनाना अब उनका मकसद नहीं, मकसद यहाँ ये खड़ा हो गया है कि पूजा कौन करेगा। आदाब, Pal Pal News के प्राइम टाइम में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ Nadeem Akram. खबर की शुरुआत करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी अपील, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो की अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। और अगर ये वीडियो आप Facebook, Instagram, Twitter पर देख रहे हैं तो Instagram और Twitter पर हमें फॉलो कीजिए और Facebook पर हमारे पेज को लाइक करना ना भूलिएगा। आज खबर की शुरुआत जो मैंने ये कह करके की कि राम मंदिर बनाना उनका मकसद नहीं, अब मकसद ये खड़ा हो गया है कि पूजा कौन करेगा। जी हाँ, सोचिए कि राम मंदिर की जो पैरवी कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में, अब वो लोग आपस में इस बात पर लड़ रहे हैं कि अगर राम मंदिर बनता है तो पूजा हम करेंगे, नहीं तो पूजा हम करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में एक अजब ड्रामा चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट बार-बार ये सवाल कर रहा है कि आप सबूत लाइए और सबूत के अभाव पर आकर के हमसे बात कीजिए। पर सुप्रीम कोर्ट में हिंदू पक्षकार के वकील तमाम तरीके से मुद्दों को उलझाने में लगे हुए हैं। जहां 14वें दिन आज सुप्रीम कोर्ट में क्या कुछ हुआ, एक बार उस पर भी नजर डाल लीजिए। अयोध्या मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में 14वें दिन सुनवाई चल रही है। मंगलवार को 13वें दिन की सुनवाई में निर्मोही अखाड़ा की दलीलें पूरे होने के बाद राम जन्मभूमि पुनर्द्वार समिति की तरफ से पीएन मिश्रा ने पक्ष रखा था। उन्होंने अपनी बहस शुरू करते हुए कहा था कि मंदिर को शिफ्ट किया जा सकता है। एक खबर के अनुसार राम जन्मभूमि को शिफ्ट नहीं किया जा सकता, जैसे मक्का और मदीना को शिफ्ट नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि हिंदुओं के लिए ये मायने नहीं रखता कि मंदिर बाबर ने गिराई या औरंगजेब ने। यह मुस्लिम पक्ष के लिए अहमियत रखता है कि बाबर ने मस्जिद कैसे बनवाई। पीएन मिश्रा ने कहा कि राम जन्मभूमि से 85 स्तंभ मिले थे, जिनमें से 84 स्तंभ को विक्रमादित्य ने स्थापित किया था और एक गरुड़ स्तंभ था। हमारी आस्था और विश्वास है कि जन्मभूमि पर ही मस्जिद बनी है। हम लंबे अरसे से पूजा करते आ रहे हैं। सभी गैजेटियर ने उस जमीन को जन्म स्थान बताया था। पीएन मिश्रा ने कहा कि 1888 में अलेक्जेंडर ने बुक लिखी, उसमें बाबरी मस्जिद के बारे में विवरण था कि उसको मीर बाकी ने 1523 एडी ने बनवाया था।
ये बाबर से पहले की बात है, जबकि बाबर 1526 में आया था। हेनरी बेवरेज ने कहा कि 1528 में बाबर के कहने पर मीर बाकी ने बनवाया था। बाद में कहा गया कि 1560 में अब्दुल बाकी इस्फहानी ने मस्जिद बनाई। 1934 में अब्दुल हसन गया और उसने डिस्क्रिप्शन में कुछ शब्द छोड़ दिए थे। पीएन मिश्रा ने कहा कि 1965 में एएसआई की रिपोर्ट में कहा गया कि हेनरी बेवरेज ने और सभी का वितरण गलत था। पीएन मिश्रा ने कहा कि बाबरनामा में मीर बाकी नाम का कोई व्यक्ति नहीं है। मीर शब्द रॉयल लोगों के लिए इस्तेमाल किया जाता था। बाबरनामा में बाकी बेग, बाकी तरखाना, बाकी फहानी, बाकी ताशकंदी जैसे लोगों का जिक्र है, लेकिन मीर बाकी का जिक्र नहीं। सुशील कुमार जैन ने कहा था कि रेवेन्यू रिकॉर्ड से साफ है कि जमीन पर निर्मोही अखाड़े के अधिकार हैं। निर्मोही खड़ा के वकील जोशी कुमार जैन ने इसके साथ ही अपनी जिरह पूरी की।
तो दोस्तों, आपने देखा कि राम मंदिर को लेकर के चौदहवें दिन सुप्रीम कोर्ट में बहस चल रही थी और बहस में अब साफ तौर पर हिंदू पक्षकार ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि बाबरी मस्जिद बाबर ने बनाई हो या औरंगजेब ने, हमें उससे लेना देना नहीं है, पर हमारा ये फैसला किया जाए my Lord कि हम पूजा करेंगे या ये पूजा करेंगे। अब मुद्दों को पूरी तरीके से उलझाने की कोशिश हिंदू पक्षकार के वकीलों द्वारा की जा रही है और चौदहवें दिन आकर के ये बहस रुक सी गई है और लगातार सुप्रीम कोर्ट पहले दिन से लेकर के आज चौदहवें दिन पर भी सिर्फ सबूत मांगते हुए नजर आए। सबूत मांगने के नाम पर हिंदू पक्षकार के वकील बार-बार एक ही बात कह रहे हैं कि हमें ये बताइए कि आपके पास सबूत कहाँ है, तो उनका जवाब ये है कि जी जो राम मंदिर के सबूत थे वो 1982 में डकैत ले गए। जब सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि गहने लत्ते सब छोड़ करके राम मंदिर के कागजात लेकर के डकैत क्यों भागे, तो उनका जवाब था हमें नहीं पता, उनसे पूछ लीजिए। कुछ ये बेतुके सवाल सुप्रीम कोर्ट में हिंदू पक्षकार के लोग कर रहे हैं और जब उनसे पूछा गया क्या आपके पास सबूत है कि बाबर ने ही मंदिर तोड़ा, तो बोले हमें इसके बारे में पता नहीं। और जब उनसे सवाल पूछा गया क्या आप यकीन से कह सकते हैं कि जिस जगह बाबरी मस्जिद है अयोध्या में, उसी जगह पर राम जी का जन्म हुआ था, तो फिर कहा गया कि हमें इसके बारे में मालूम नहीं। और जब मालूम नहीं तो पुराणों की बातें की जा रही हैं, संस्कृत में श्लोक सुनाए जा रहे हैं। तो जजेस ने साफ तौर पर कह दिया है कि श्लोक और संस्कृत का पाठ हमें मत पढ़ाइए, हमें ये बताइए कि सबूत कहाँ है। और जब सबूत मांगे जा रहे हैं तो एक नया ड्रामा सुप्रीम कोर्ट में खड़ा कर दिया गया कि पूजा कौन करेगा। तो मेरी नज़र लगातार बाबरी मस्जिद के केस पर सुप्रीम कोर्ट में बनी हुई है और मैं तमाम ऐसे ही मुद्दों को लेकर के आपके सामने यूं ही हाजिर होता रहूँगा। आपको ये खबर कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आकर के अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। शुक्रिया।